Good morning everyone, welcome to Exam Orbit classes. तो कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आप सभी की तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज है 26 फरवरी और आज की इस क्लास में डिस्कस करेंगे डेंगू के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा किस देश ने की है। इसी के साथ आज के सेशन में शास्त्रीय नृत्य शैली से संबंधित कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट डिस्कस करेंगे। कनक रेले जी का निधन हो गया है, जानेंगे इनके बारे में। आई टू you to व्यापार मंच का जो उद्घाटन बैठक है ये कहाँ पर हुई है, डिस्कस करेंगे इस बैठक के बारे में। सीआरपीएफ द्वारा वर्ष 2023 में स्थापना दिवस जो समारोह है ये कहाँ पर होने वाला है। सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश जस्टिस एस अब्दुल नज़ीर ने किस राज्य के गवर्नर के रूप में शपथ ले ली है, डिस्कस करेंगे इनके बारे में। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज है संडे, आज के क्लास में वीकली Current affairs भी आप सभी को रिवीजन कराया जाएगा। तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो एक बार आप सभी क्लास को शेयर कर देंगे। सेशन को स्टार्ट करते हैं और आज का हमारा पहला सवाल है कि किस देश ने डेंगू के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा की है। तो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन डायरेक्ट एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है कि हाल ही में डेंगू के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए निम्न में से किस देश ने स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा की थी। तो याद रखेंगे ये पेरू के द्वारा की गई है। पेरू ने डेंगू के प्रकोप के कारण देश के उत्तर, मध्य और दक्षिण पूर्व में तेरह विभागों में स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा कर दी है। वहीं बात कर लेते हैं अब किसकी, तो पेरू की। तो मैप में आप सभी पेरू की लोकेशन देख सकते हैं। पेरू किस महाद्वीप में आता है, तो याद रखेंगे ये साउथ अमेरिका यानी कि दक्षिणी अमेरिका में स्थित एक देश है। पेरू के यहाँ पर आपको एक छोटा सा ब्लू कलर का एरिया दिखाई दे रहा होगा, ये कौन सी झील है, तो याद रखेंगे इसे टीटीकाका झील कहते हैं। एग्जाम में ये अक्सर पूछ ली जाती है कि जो टीटीकाका झील है ये किस महाद्वीप में है या फिर कहाँ पर स्थित है, तो याद रखेंगे ये पेरू और बोलीविया की सीमा पर स्थित है। इसके अलावा आप याद रखेंगे साउथ अमेरिका से एंडीज पर्वतमाला। एंडीज पर्वतमाला जो कि विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है, ये किस महाद्वीप में आती है, साउथ अमेरिका में। कमेंट्स करके आंसर करेंगे आप सभी कि जो एंडीज पर्वतमाला है इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, उस चोटी का नाम आप सभी को कमेंट्स बॉक्स में लिखना है। इसके अलावा और आप यहाँ से याद रख सकते हैं, जैसे कि यहाँ से एक प्रमुख नदी निकलती है जिसे हम कहते हैं अमेजन नदी। अमेजन नदी कहाँ पर अपना डेल्टा बनाती है, तो ये अटलांटिक महासागर में अपना डेल्टा बनाती है, याद रखेंगे आप सभी। वहीं पेरू के बारे में और क्या-क्या याद रख सकते हैं, तो पेरू की प्रेसिडेंट हाल ही में बनी है और इनका नाम है दीना बोलुआर्टो।
राजधानी यहाँ की लीमा है और यहाँ की मुद्रा को सोलो कहते हैं। अगला सवाल है कि हाल ही में प्रसिद्ध नृत्यांगना कनक रेले का निधन हो गया है, वह किस क्लासिकल डांस की प्रसिद्ध नृत्यांगना थी? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे कनक रेले का संबंध था मोहिनी अट्टम से। पूछा जा सकता है, इस प्रकार के क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में आपको देखने को मिल जाते हैं, तो याद रखेंगे इनका संबंध किससे था, तो ये मोहिनी अट्टम की काफ़ी अच्छी डांसर थी। वहीं बात की जाए इनकी तो ये नालंदा नृत्य कला महाविद्यालय की संस्थापक थी वर्तमान में। पद्म पद्म भूषण और पद्म श्री से इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। वर्ष 2006 में मध्य प्रदेश सरकार ने इन्हें कालिदास सम्मान दिया था। तो जिनका भी पीएससी का एग्जाम है वो इस पुरस्कार को याद रखेंगे, पूछा जा सकता है। आगे डिस्कस कर लेते हैं शास्त्रीय नृत्य शैली से संबंधित कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट, जैसे कि झावेरी बहनों, याद रखेंगे इसमें आती हैं दर्शना, नैना, रंजना एवं सुवर्णा। इनका संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो ये मणिपुरी की डांसर हैं। दमयंती जोशी, ये अक्सर पूछ ली जाती हैं। दमयंती जोशी किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? कथक। कथक कहाँ का है फ्रेंड्स? तो याद रखेंगे कथक है यूपी का। मणिपुर कहाँ का, मणिपुरी कहाँ का है? तो ये आपका मणिपुर का है। रागिनी देवी के शास्त्रीय नृत्य शैली से संबंधित है, तो इनका संबंध है मोहिनी अट्टम से। अब आप मुझे कमेंट्स करके बताइए कि जो मोहिनी अट्टम है ये किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? मतलब भारत का ये शास्त्रीय नृत्य है, लेकिन किस राज्य से ये संबंधित है, ये आपको कमेंट्स बॉक्स में लिखना है। शोभना नारायण और बिरजू महाराज किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? तो इनका संबंध भी कथक से है। यामिनी कृष्णमूर्ति का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो इनका संबंध है भरतनाट्यम से। अगला सवाल है कि आई टू यू टू व्यापार मंच की उद्घाटन जो बैठक है ये कहाँ पर हुई है? तो आई टू यू टू जो व्यापार मंच है इसका जो उद्घाटन बैठक हुई है ये अबू धाबी में आयोजित की गई। कहाँ पर हुई है? अबू धाबी में यह बैठक आयोजित की गई है। डिस्कस कर लेते हैं इस बैठक के बारे में। तो भारत, इजराइल, अमेरिका और संयुक्त अरब अमीरात की संयुक्त पहल आई टू यू टू के बिजनेस फोरम का प्रथम सम्मेलन अबू धाबी यानी कि संयुक्त अरब अमीरात में आयोजित किया गया। फ्रेंड्स, इस फोरम का जो उद्देश्य है वो बुनियादी ढांचे के आधुनिकीकरण, उद्योगों को डीकार्बनाइज करने, सार्वजनिक स्वास्थ्य में सुधार करने और हरित प्रौद्योगिकी के विकास को बढ़ावा देने में मदद करने के लिए निजी क्षेत्र की पूंजी और विशेषज्ञता का लाभ उठाना है। डिस्कस करेंगे किसके बारे में, तो आगे जानेंगे आई टू यू टू ग्रुप के बारे में।
इसे पश्चिमी एशियाई क्वाड के रूप में भी जाना जाता है क्योंकि इसे 2021 में आर्थिक सहयोग के लिए अंतर्राष्ट्रीय मंच के रूप में संदर्भित किया गया था। आई टू you to समूह की जो परिकल्पना है ये 18 अक्टूबर 2021 को आयोजित चार देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक के दौरान हुई थी। इसका उद्देश्य है पानी, एनर्जी, ट्रांसपोर्टेशन, स्पेस, हेल्थ और फूड सिक्योरिटी जैसे छह पारस्परिक रूप रूप से पहचाने गए क्षेत्रों में मिलकर इन्वेस्ट और प्रोत्साहित करना है। चार देश कौन से हैं? तो जैसा कि अभी हम डिस्कस कर चुके हैं, ये चारों देश आपको याद रखने हैं। इसमें भारत शामिल है फ्रेंड्स, है ना? भारत, इजराइल, अमेरिका और संयुक्त अरब अमीरात। अब आप मुझे कमेंट्स करके बताइए कि क्वाड में कौन से देश शामिल हैं। जो क्वाड समूह है इसमें कौन-कौन से देश शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीआरपीएफ द्वारा वर्ष 2023 में अपना स्थापना दिवस जो समारोह है ये कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? तो सीआरपीएफ द्वारा 2023 का जो स्थापना समारोह होगा ये होगा छत्तीसगढ़ के बस्तर में। याद रखेंगे आप सभी, छत्तीसगढ़ के बस्तर में इसे आयोजित किया जाएगा। कब? 19 मार्च को। ये चौरासीवां स्थापना दिवस है। वहीं तिरासीवें स्थापना दिवस की बात की जाए तो ये हुआ था जम्मू के मौलाना आज़ाद स्टेडियम में और यह पहली बार था जब सीआरपीएफ ने राष्ट्रीय राजधानी यानी कि दिल्ली के बाहर अपना स्थापना दिवस मनाया था। डिस्कस कर लेते हैं केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के बारे में यानी कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स के बारे में। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल का जो गठन है ये 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस में होता है। इसका मुख्यालय यानी कि हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। आदर्श वाक्य है सेवा और वफादारी। वर्तमान में यहाँ के प्रमुख हैं डॉक्टर एस एल थाउसेन। अगला सवाल है कि सुप्रीम कोर्ट के मुख्य सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश जस्टिस एस अब्दुल्ला नज़ीर ने किस राज्य के गवर्नर के रूप में शपथ ले ली है? तो अब्दुल नज़ीर जो है ये आंध्र प्रदेश के नए राज्यपाल बन गए हैं, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश प्रशांत कुमार मिश्रा ने इन्हें शपथ दिलाई है। वह कर्नाटक उच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश रह चुके हैं। अब रिवीजन करेंगे पूरे वीक का, तो आप सभी आंसर करते चलेंगे कमेंट्स बॉक्स में। तो पहला सवाल है कि रणजी ट्रॉफी 2022-23 का जो खिताब है ये किसने जीत लिया है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे यह खिताब सौराष्ट्र ने जीता है बंगाल को हराकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत और किस देश के बीच द्विवार्षिक प्रशिक्षण अभ्यास डस्ट लीग का चौथा संस्करण आरंभ होगा? तो ये आयोजित किया जाएगा उज्बेकिस्तान के साथ। आयोजन कब होगा इसका? तो 5 मार्च तक ये चलने वाला है, ठीक है, 5 मार्च तक ये आयोजित किया जाएगा।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने छत्रपति शिवाजी महाराज के जीवन पर आधारित शिव सृष्टि थीम पार्क का उद्घाटन कहाँ पर किया था? पुणे में। नेक्स्ट स्लाइड जो दी गई है फ्रेंड्स, इस पर आप सभी को आंसर मिल जाएगा, तो पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर बाद में मिल जाएगी। पहला राज्य स्तरीय झींगा मेला कहाँ पर हुआ है? तो झींगे मेले का आयोजन पंजाब में किया गया है। किस देश ने भारत के फ्रोजन सी फूड पर प्रतिबंध हटा दिया है? तो ये प्रतिबंध कतर की गवर्नमेंट के द्वारा हटाया गया है। Electronic manufacturing supply chain ecosystem का सेमिकॉन इंडिया जो सम्मेलन है ये कहाँ पर हुआ है? तो इसका आयोजन दिल्ली में किया गया था। यूनिसेफ इंडिया के लिए बाल अधिकार के राष्ट्रीय राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ये क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, याद रखेंगे, आयुष्मान खुराना को नियुक्त किया गया है। तुलसीदास बलराम का छियासी वर्ष की आयु में निधन हो गया। इनका संबंध किस खेल से था? तो ये फुटबॉल के काफ़ी अच्छे खिलाड़ी थे। Bharat Gaurav deluxe AC tourist train Shri Ram Janaki यात्रा अयोध्या से जनकपुर तक किस रेलवे स्टेशन से इसकी शुरुआत हुई थी? सफदरगंज। ये कहाँ पर आता है? दिल्ली में। APJ Abdul Kalam satellite launch vehicle mission की जो शुरुआत है ये कहाँ की गई है? तो इसकी शुरुआत पट्टीपोलम से की गई थी। पट्टीपोलम कहाँ पर है? तो ये आता है तमिलनाडु में। उनचासवां खजुराहो नृत्य महोत्सव जो है ये कहाँ पर हो रहा है? तो इसका आयोजन मध्य प्रदेश में किया जा रहा है और ये 26 फरवरी तक चलेगा। उत्तर भारत का पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट किस राज्य में स्थापित किया जा रहा है? तो फ्रेंड्स ये स्थापित हो रहा है हरियाणा में। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन करेंगे आप सभी। निम्न में से किस फसल पर तापमान में वृद्धि के प्रभाव की निगरानी करने के लिए सरकार ने समिति गठित कर दी है? तो गेहूं के लिए ये समिति बनाई गई है। छत्रपति शिवाजी जयंती 2023 का जो आयोजन है ये कहाँ पर किया गया था? तो ये आगरा में हुआ था। अगला सवाल रिवीजन करेंगे कि 18वीं विश्व कांग्रेस सुरक्षा कांग्रेस कहाँ होगी? तो इसका आयोजन जयपुर राजस्थान में किया जाएगा। अठारहवीं कांग्रेस का आयोजन फ्रेंड्स हो चुका है, ये तब मैंने क्वेश्चन आपको पढ़ाया था, तो 21 से 23 फरवरी तक आयोजित की गई थी जयपुर राजस्थान में। औपचारिक रूप से 2035 से गैस डीजल कारों की बिक्री पर प्रतिबंध किसने लगा दिया है? तो यूरोपीय संघ के द्वारा यह प्रतिबंध लगाया गया है। पहली जी ट्वेंटी वित्त मंत्रियों की वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंकों के गवर्नर की जो बैठक है ये कहाँ हुई है? बेंगलोर कर्नाटक में। सागर परिक्रमा के तीसरे फेज का अनावरण किस केंद्रीय मंत्री ने किया था? तो इनका नाम याद रखेंगे, इनका नाम है पुरुषोत्तम रूपाला, इन्हीं के द्वारा इसका अनावरण किया गया था। Badminton Asia mixed team championship का जो कांस्य पदक है ये किसने जीत लिया है? तो इसे जीता है भारत ने।
इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज पच्चीस हजार रन बनाने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो याद रखेंगे इनका नाम है विराट कोहली। अगला सवाल है कि जातिगत भेदभाव पर रोक लगाने वाला पहला अमेरिकी शहर कौन सा बन गया है? तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में, याद रखेंगे सिएटल बना है। बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? तो बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष हैं ऋतुराज अवस्थी, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। इनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है हाल ही में। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 22 फरवरी को भारत सरकार और किस देश के बीच हवाई सेवा समझौते पर हस्ताक्षर को मंजूरी दे दी है? तो ये समझौता गुआना गवर्नमेंट के साथ किया गया है। संसद रत्न पुरस्कार समारोह का तेरहवां संस्करण कहाँ पर होगा? तो इसका आयोजन नई दिल्ली में किया जाएगा। अगला सवाल है कि निजी कंपनियों द्वारा भारत का पहला हाइब्रिड सराउंडिंग रॉकेट कहाँ से लॉन्च किया गया है? तो इसकी लॉन्चिंग हुई थी कहाँ से? तमिलनाडु से इसे लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन करेंगे कि भारतीय सेना ने किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में महिला स्नो क्रिकेट टूर्नामेंट का आयोजन किया? तो इसका आयोजन जम्मू कश्मीर में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिवंगत सीडीएस बिपिन रावत के सम्मान में किस देश के श्री मुक्तिनाथ मंदिर में घंटी लगाई गई है? तो इसका आंसर आप सभी याद कर लेंगे, श्रीलंका में लगाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दुनिया के सबसे बड़े और अनोखे दिव्यांग पार्क की जो आधारशिला है ये किसने रखी है फ्रेंड्स? तो याद रखेंगे ये रखी गई नितिन गडकरी जी के द्वारा, कहाँ पर? नागपुर, महाराष्ट्र में। कौन सा देश म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन की मेजबानी करता है? तो म्यूनिख सुरक्षा जो सम्मेलन है ये जर्मनी में होता है। किस देश से टकराया चक्रवात फ्रेडी? तो इसे अच्छे से याद कर लेंगे, चक्रवात फ्रेडी टकराया था मॉरिशस से। किस पूर्व आईएएस ऑफिसर को नीति आयोग का सीईओ नियुक्त किया गया है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इस प्रकार के क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं। तो बीवीआर सुब्रमण्यम, आई होप आप सभी को यह नाम याद हो गया होगा। चेस में भारत के अस्सीवें ग्रैंड मास्टर कौन बन गए हैं? तो इनका नाम है विघ्नेश एनआर। अगला सवाल रिवीजन करेंगे कि दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह 2023 में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार दिया गया है? तो सर्वश्रेष्ठ फिल्म का जो पुरस्कार है वो द कश्मीर फाइल्स को मिला है। यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यानी कि यूपीआई ने किस देश के साथ मिलकर क्रॉस बॉर्डर कनेक्टिविटी लॉन्च की है? तो ये लॉन्च की गई है सिंगापुर के साथ मिलकर। खबरों में रही पेंगोंग त्सो झील किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो पेंगोंग तसो जो झील है ये आती है लद्दाख वाले क्षेत्र में।
किस राज्य के पूर्व राज्यपाल ओपी कोहली का निधन हो गया है? तो ये गुजरात के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं, जिनका हाल ही में निधन हो गया था। सरकार ने किस मिशन की निगरानी के लिए कैबिनेट सचिव के नेतृत्व वाले पैनल का गठन किया है? तो मिशन कर्मयोगी की निगरानी के लिए। प्रसिद्ध पर्यटन स्थल जय घाटी किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो जय घाटी आती है जम्मू कश्मीर में, जो कि इस समय सुर्खियों में बनी हुई है। निम्न में से किस शहर के चर्च गेट रेलवे स्टेशन का नाम चिंता, याद रखेंगे चिंतामन राव देशमुख, यानी कि जो भारत के पहले भारतीय गवर्नर रहे हैं किसके, आरबीआई के, इन्हीं के नाम पर यह रेलवे स्टेशन का नाम रखा गया है। और ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, याद रखेंगे, मुंबई में है ये चर्च गेट रेलवे स्टेशन। निम्न में से किसे अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के लेखा परीक्षक के रूप में चुना गया है? तो गिरीश चंद्र मुर्मू जी को, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। अगला सवाल रिवीजन करेंगे, निम्न में से कौन भारत के रक्षा सचिव हैं? तो भारत के रक्षा सचिव हैं वर्तमान में अरमाने गिरिधर, जिनका कार्यकाल हाल ही में बढ़ा दिया गया है कैबिनेट के द्वारा। अर्जेंटीना ओपन का जो खिताब है यह किसने जीत लिया है? तो अर्जेंटीना ओपन का जो खिताब है ये कार्लोस अल्कराज ने जीत लिया है, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस देश के फुटबॉल खिलाड़ी सर्जियो रामोस ने सेवानिवृत्त की घोषणा की है? तो इनका संबंध है स्पेन से। पूछा जा सकता है कि सर्जियो रामोस का संबंध किस खेल से है, तो याद रखेंगे ये फुटबॉल के खिलाड़ी हैं। 24 फरवरी 2023 को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के कितने साल पूरे हो गए हैं? तो फ्रेंड्स इस योजना के 4 साल पूरे हो चुके हैं। इस योजना की शुरुआत कब हुई थी ये आपसे पूछी जा सकती है। तो 24 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा भूमि धारक किसानों की वित्तीय जरूरतों को पूरा करने के लिए इसे लॉन्च किया गया था। तो फ्रेंड्स आज के सेशन में 26 फरवरी के Current affairs के साथ साथ पूरे वीक का Current affairs भी बिल्कुल कम से कम समय में रिवीजन करा दिया आप सभी को। तो ये सेशन आप सभी को कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर class अच्छी लगी हो तो class को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।